दोस्तों, परिवारों के बिगड़ते रिश्तों को यदि घर में ही ना संभाला जाए और गलती से वह सार्वजनिक हो जाएं तो फिर सोशल मीडिया पर उनकी चर्चा हो जाती है। उत्तर प्रदेश में एक महिला पुलिस इंस्पेक्टर और उनके साथी इंस्पेक्टर की भी बहुत ज़्यादा चर्चा हो जाती है, क्योंकि उनके साथ कुछ ऐसा हुआ जो किसी ने सोचा नहीं था। पहले से शादीशुदा इंस्पेक्टर साहब एक महिला इंस्पेक्टर के साथ उनके ही थाने के सरकारी आवास में थे, तभी उनकी पत्नी वहां पहुंचकर उन्हें रंगे हाथों पकड़ लेती है। दोनों के साथ हाथापाई की जाती है और वहां खूब एक फैमिली ड्रामा होता है। ताज्जुब की बात यह थी कि थाने के कई पुलिसकर्मी वहां मौजूद थे और सब वहां तमाशबीन बने हुए थे। इतना ही नहीं, इसका वीडियो भी बनाया गया और ऐसे कुछ वीडियो सामने आ जाते हैं जिन पर आपको भी हैरानी होगी। यह मामला उत्तर प्रदेश के आगरा शहर से सामने आया। इंस्पेक्टर साहब की पत्नी कई दिनों से जासूसी में जुटी हुई थी। महिला इंस्पेक्टर के थाने के ही एक सिपाही ने उनकी मुखबरी कर दी थी। पूरा मामला ही कुछ ऐसा निकला है कि सब हैरान रह गए कि आखिर क्या कुछ और कब से चला रहा था। महिला इंस्पेक्टर और उनके साथ मिले इंस्पेक्टर की पत्नी ने अपनी अपनी बातें बताई हैं, जिसके बाद बड़ी कार्रवाई भी हो जाती है। दूसरी चर्चा की वजह यह भी है कि कई पुलिस वाले इस फैमिली ड्रामे की चपेट में आ गए। किसी को सस्पेंड किया जाता है तो किसी को लाइन हाजिर कर दिया जाता है। दरअसल उत्तर प्रदेश के आगरा शहर का एक थाना है Rakabganj. थाना परिसर में ही पुलिसकर्मियों के रहने के लिए आवास बने हुए हैं। इस थाने की जो इंचार्ज होती हैं वह एक महिला इंस्पेक्टर होती हैं। महिला इंस्पेक्टर का जो आवास है वह भी थाना परिसर में ही होता है। एक दिन शाम के तकरीबन चार बजे का वक्त था जब कुछ लोग एक कार में सवार होकर महिला इंस्पेक्टर के घर के बाहर जाकर रुकते हैं। उनमें दो महिलाएं शामिल होती हैं और उनके साथ कुछ युवक भी शामिल होते हैं। वह लोग महिला इंस्पेक्टर के घर के दरवाजे पर दस्तक देते हैं और कुछ देर दस्तक देने के बाद कुछ मिनटों बाद दरवाज़ा खोला जाता है तो सभी लोग अचानक से अंदर दाखिल हो जाते हैं और वह अंदर जाकर न सिर्फ महिला इंस्पेक्टर को बाहर खींच लाते हैं बल्कि वहां पहले से जो उनके साथ एक व्यक्ति मौजूद था उसको भी बाहर खींच लाते हैं। यह मालूम चलता है कि जो महिला इंस्पेक्टर के साथ व्यक्ति था वह खुद भी पुलिस में इंस्पेक्टर हैं। दोनों को बाहर खींचकर लाने के बाद न सिर्फ उनका वीडियो बनाया जाता है, उनके साथ जबरदस्त तरीके से हाथापाई की जाती है। यह सब कुछ इतनी तेजी से हुआ था और दोनों के चेहरों को देखकर यह साफ तौर पर लग रहा था कि उन्हें यह उम्मीद नहीं थी कि उनके साथ अचानक से ऐसा हो जाएगा। हालांकि वह विरोध करते हैं, अपनी बात को कहने का वह प्रयास करते हैं, लेकिन उनकी बात को वहां अनसुना किया जाता है। ताज्जुब की बात यह थी कि वहां कुछ पुलिसकर्मी पहले से मौजूद थे, लेकिन वह उन्हें बचाने के बजाय खड़े होकर तमाशा देख रहे थे। इसके बाद पूरे मामले को फिर समझने की कोशिश की जाती है कि आखिर ऐसी नौबत क्यों आ गई थी कि जो मही उसी थाने की जो इंस्पेक्टर हैं उनके साथ इस तरीके से महिलाएं आती हैं, महिलाओं के साथ युवक आते हैं और उनके साथ वह इस तरीके से मारपीट शुरू कर देते हैं। आखिर इसके पीछे की वजह क्या थी, इस वजह को जानने की कोशिश की जाती है। जो बातें निकलकर सामने आती हैं उन पर अधिकारी भी हैरान रह जाते हैं। इस बीच जो वीडियो मौके पर बनाए जा रहे थे उन्हीं में से कुछ लोग उन वीडियो को सोशल मीडिया पर जारी कर देते हैं और वीडियो बहुत तेज़ी से चर्चाओं में आ जाते हैं कि एक महिला इंस्पेक्टर को किस तरीके से पकड़ा गया और महिला इंस्पेक्टर के साथ एक पुरुष इंस्पेक्टर को भी पकड़ा गया। जो कुछ सामने आया उसके अनुसार जो पुरुष इंस्पेक्टर हैं वह उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर जिले में तैनात थे। कुछ दिनों पहले उनका विजिलेंस में तबादला हो गया था। तबादले के बाद वह लीव पर चल रहे थे। इंस्पेक्टर की अपनी पत्नी से अनबन चली आ रही थी और यह अनबन इस बात को लेकर जो सामने आ रहा है, इस बात को लेकर ज़्यादा थी कि इंस्पेक्टर के एक महिला इंस्पेक्टर के साथ कथित रूप से प्रेम संबंध काफ़ी लंबे वक्त से चले आ रहे थे। पत्नी इन बातों का विरोध किया करती थी और इन्हीं बातों को लेकर उनके घर में अक्सर कलह हो जाया करती थी। पत्नी ने उन्हें रोकने का कई बार प्रयास किया, लेकिन वह अपने प्रयासों में कामयाब नहीं हो सकी। इस बीच जब इंस्पेक्टर का तबादला होता है तो अपने परिवार में वह यह कहकर निकलते हैं कि वह अपने तबादला रुकवाने के लिए जा रहे हैं। हालांकि पत्नी को यह शक होता है कि होना हो वह उसी इंस्पेक्टर से जो कि कथित तौर पर उनकी प्रेमिका हैं और जो आगरा में पोस्टेड थी, वह उनसे मिलने के लिए जा रहे थे। पत्नी को इस बात को लेकर पूरा शक था। पति के चले जाने के बाद पत्नी भी आगरा जाने का प्लान करती है, क्योंकि पत्नी को यह शक होता है कि होना हो उनके पति आगरा ही गए हैं। इसके बाद पत्नी अपने कुछ रिश्तेदारों को तैयार करती हैं, अपने भाई को तैयार करती हैं और वह भी कार से आगरा के लिए निकल लेते हैं। वह लोग सीधे थाने में प्रवेश कर जाते हैं और आवासीय परिसर की तरफ जब पहुंचते हैं तो पत्नी ने देखा कि उनके पति की जो कार है वहां पहले से खड़ी हुई है और उन्हें पूरा शक हो जाता है और वह इस बात को लेकर पूरी पुख्ता हो जाती हैं कि उनका जो शक था वह शक बिल्कुल ठीक है और उनके पति इंस्पेक्टर के साथ उसी के कमरे में मौजूद हैं। और इसके बाद वहाँ पूरा एक फैमिली ड्रामा हो जाता है। सामने यह भी आ रहा है कि इससे पहले भी जो इंस्पेक्टर हैं वह महिला इंस्पेक्टर से मिलने आते रहे थे और यह भी सामने आया कि महिला इंस्पेक्टर का अपने थानों में बीते कुछ कुछ दिनों पहले कुछ अधीनस्थों से विवाद हुआ था, उनकी काफ़ी होटोक हुई थी और इसको लेकर जो उनके अधीनस्थ हैं वह उनसे चिढ़ने लगे थे और उन्हीं में से एक पुलिसकर्मी जो पुरुष इंस्पेक्टर वहां मिले उनकी पत्नी के संपर्क में आ जाते हैं और वह उन्हें टेलीफोन करके एक एक बात की सूचना दिया करते थे। और उसके उस मामले में भी बताया जा रहा है कि उस पुलिसकर्मी ने ही मुख्य भूमिका निभाई और उनकी पत्नी को बिल्कुल सटीक सूचना दी कि वह तुरंत मौके पर आ जाएं और उनके पति इस वक्त थाने में ही महिला इंस्पेक्टर के साथ मौजूद हैं। यह पूरा मामला खबरों में आ जाता है, सोशल मीडिया पर इसकी चर्चाएं हो जाती हैं, पुलिस विभाग में इसकी चर्चाएं होती हैं। इसके साथ ही अधिकारियों के संज्ञान में यह मामला आ जाता है। प्राथमिक जांच में जो पाया गया उसके अनुसार पुलिसकर्मी वहां खड़े होकर तमाशा देख रहे थे। अधिकारी इस मामले में एक्शन लेने की तैयारी करते हैं और एक्शन लेते हुए थाने के दो सब इंस्पेक्टर सहित छह पुलिसकर्मियों को लाइन हाजिर कर दिया जाता है। इसके साथ ही दो हेड कांस्टेबल को तत्काल प्रभाव से सस्पेंड कर दिया जाता है, क्योंकि यह एक बेहद अजीब बात थी कि जब थाना प्रभारी को कुछ बाहरी लोग आते हैं और थाना प्रभारी के साथ इस तरीके से मारपीट करते हैं, पुलिसकर्मी उसमें कोई हस्तक्षेप नहीं करते, वह उन्हें छुड़ाने का प्रयास नहीं करते और इसके बदले वह खड़े होकर तमाशा देखते हैं और उनका वीडियो बनाने लगते हैं। हालांकि इस मामले में जो महिला इंस्पेक्टर हैं, महिला इंस्पेक्टर ने मुकदमा पंजीकृत करा दिया है और यह मुकदमा जो इंस्पेक्टर की पत्नी है उनके विरुद्ध दर्ज कराया गया है, उनके भाई और भाभी के विरुद्ध दर्ज कराया गया है जो परिवार के अन्य लोग हैं, उनके विरुद्ध दर्ज कराया गया है और यह बताया गया है कि वह लोग अचानक से उनके आवास पर आ गए। आवास पर आकर उन्होंने बिना किसी वजह के उनके साथ मारपीट शुरू कर ली और वह उनसे बचने का प्रयास करती हैं, लेकिन वह उनसे बचने में नाकामयाब रहीं। इंस्पेक्टर की पत्नी व उनके करीबियों को पकड़ लिया जाता है। इसके साथ ही यह मामला विभाग के लिए भी बदनामी का कारण बनता है, जिसके बाद अधिकारी एक्शन लेते हैं और एक्शन लेते हुए महिला इंस्पेक्टर को भी तत्काल प्रभाव से सस्पेंड कर दिया जाता है। इसके साथ ही जो इंस्पेक्टर उनके साथ मिले उनके संबंध में उनके विभाग को पत्र लिखा जाता है। साथ ही इस पूरे मामले की गहराई से जांच के आदेश भी दे दिए गए हैं। दोस्तों, इस वीडियो पर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।